आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज का जो topic होने वाला है वो Bihar special 200 topic का topic नंबर अठारहवां है। तो topic नंबर 18 में आप सबका स्वागत है। आज हम सब पढ़ेंगे सचिवालय, प्रमंडल, अनुमंडल, जिला इत्यादि के बारे में, ठीक है। तो छोटे छोटे पार्ट्स में मैंने इस वीडियो में डिवाइड कर दिया इन चार पांच चीज़ को, और हम सब इस वीडियो में देखेंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पर इससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छी लगेगी तभी लाइक करें, वरना डिसलाइक आप कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला मैंने लिया है सचिवालय। तो सचिवालय की स्थापना 1912 ईस्वी में हुई है। यह केंद्रीय प्रशासन है, ठीक है। यह मुख्यमंत्री एवं मंत्रिमंडल के नीचे आता है, इसे आप याद रखेंगे। तो सचिवालय बहुत बड़ा पोस्ट होता है, ठीक है। तो यह मुख्यमंत्री एवं मंत्रिमंडल के नीचे आता है, ठीक है। फोर नंबर है सचिवालय का प्रधान मुख्य सचिव है। पांचवा पॉइंट है कि प्रधान सचिव के अंतर्गत प्रत्येक विभाग के प्रधान सचिव आते हैं, ठीक है। यानी जितने भी विभाग हैं इनसे नीचे वो सारे किसके अंडर आते हैं, तो प्रधान सचिव के अंदर, ठीक है, सचिवालय के प्रधान सचिव के अंदर। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ और पॉइंट्स देखते हैं हम सब। अब हम सब देखते हैं कि सचिवालय के कार्य क्या है, आखिर सचिवालय में क्या कार्य होते हैं। तो ये नीति निर्धारण करते हैं, परियोजनाओं का निर्माण करते हैं, बजट एवं नियंत्रण व्यवस्था को देखते हैं तथा विभिन्न विभागीय मंत्रियों, उपमंत्रियों एवं राज्य मंत्रियों के दायित्व के निर्वहन में सहायक कर होते हैं, ठीक है, या सहायता करती है। यानी सचिवालय के जो कार्य हैं वो बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि किसी भी स्टेट के नीति निर्धारक यही होते हैं। परियोजनाओं का निर्माण करना इन्हीं के कार्य में आता है, बजट एवं नियंत्रण की व्यवस्था इन्हीं के कार्य में होती है तथा विभिन्न विभागीय मंत्री, उपमंत्री एवं राज्य मंत्री, यानी मंत्री, उपमंत्री और राज्य मंत्री के दायित्व का भी निर्वहन कौन करते हैं, तो सचिवालय के द्वारा किया जाता है। तो ये सचिवालय का थोड़ा छोटा सा topic था। चलिए अब बढ़ते हैं अगले तथ्य की ओर। अब सचिवालय के बाद हम सब देखते हैं कमिश्नरी, जिसे प्रमंडल बोला जाता है। तो इसका पहला पॉइंट है कि प्रशासनिक इकाई का शीर्ष संगठन प्रमंडल होता है, यानी कमिश्नरी होता है। दूसरा है प्रमंडल का उच्चतम अधिकारी आयुक्त अथवा कमिश्नर होता है, ठीक है। तो कमिश्नर प्रमंडल के उच्च अधिकारी होते हैं। तीसरा, जब झारखंड राज्य बिहार के साथ था यानी 2000 ईस्वी तक, तब प्रमंडल की संख्या कितनी थी, तेरह। क्योंकि झारखंड बिहार से कब अलग हुआ ये आपको पता होगा, 15 नवंबर 2000 ईस्वी को। और ये स्टेट को जो अलग करने का प्रावधान है वो कौन से बहुमत से पास होता है, तो साधारण बहुमत से, आपको पता होगा ये भी। तो मैं पॉलिटी का जब क्लास लूंगा राज्य व्यवस्था का, तो उसमें मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। चलिए आगे पॉइंट देखते हैं प्रमंडल की कुछ और। चौथा पॉइंट है वर्तमान में बिहार में प्रमंडलों की संख्या नौ है, यानी जब झारखंड के साथ बिहार था तो प्रमंडल की संख्या तेरह थी और अभी वर्तमान में प्रमंडल की संख्या नौ है, ठीक है। अब पांचवा है कि जिलों की संख्या की दृष्टि से सबसे बड़े तीन प्रमंडल। वैसे तो प्रमंडल नौ है, तो उनमें पहला है, मतलब जो बड़ा प्रमंडल है उसमें कौन कौन से आते हैं, तो पहला है तिरहुत प्रमंडल जिसमें छः जिले आते हैं। दूसरा है मुंगेर प्रमंडल, इसमें भी छः जिले आते हैं। तीसरा है पटना प्रमंडल जिसमें छः जिले आते हैं, ठीक है। और भागलपुर प्रमंडल में दो जिले आते हैं, भागलपुर और बांका, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
चलिए अब डिस्ट्रिक्ट में आ जाते हैं, यानी जिला। तो जिला प्रशासन का प्रमुख दायित्व जिलाधिकारी का होता है, इसे आप याद रखेंगे। दूसरा है कि जिलाधिकारी जनता और प्रशासन के बीच कड़ी की भूमिका निभाता है। आ, तीसरा पॉइंट मैंने जिला से लिया है। वर्तमान में बिहार में अड़तीस जिला है, आपको पता होगा, और अड़तीसवां जिला अरवल बना है। और वैसे बिहार का सबसे बड़ा जिला क्षेत्रफल के अनुसार पश्चिमी चंपारण है, ठीक है। और जनसंख्या के अनुसार कौन है सबसे बड़ा जिला, तो वो पटना है, ठीक है। तो जब मैं हम सब जनगणना वाला वीडियो पढ़ेंगे, बिहार की जन, जनगणना 2011, उसमें हम सब सारे ये वाले तथ्य को कवर कर लेंगे, ठीक है। और ये जो अरवल है, जो अड़तीसवां जिला है, ये कौन से जिले से अलग होकर बना था, तो ये जहानाबाद जिले से अलग होकर बना था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये जिला से रिलेटेड आखिरी पॉइंट देखते हैं। 1975 में जिलाधिकारी से विकास कार्य को अलग कर उप विकास आयोग जिसे डीडीसी को सौंपी गई थी, ठीक है। यानी इसका एक अलग से कार्य कर दिया गया ताकि जिलाधिकारी का कार्य थोड़ा आसान हो सके, तो उसके लिए 1975 में डीडीसी को सौंपी गई थी, ठीक है। अब पढ़ते हैं हम सब अनुमंडल के बारे में, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो कई प्रखंडों को मिलाकर एक अनुमंडल यानी सब डिवीजन का गठन किया गया, ठीक है। और यह केंद्र एवं राज्य प्रशासनिक सेवा का पदाधिकारी होता है, इसे भी आप याद रखेंगे, यानी केंद्र और राज्य प्रशासनिक सेवा का पदाधिकारी होता है। फॉर एग्जाम्पल यूपीएससी या bpsc एग्जाम लेगी तो उससे जो अधिकारी चुने जाएंगे वो अनुमंडल के शीर्ष अधिकारी होंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम सब अनुमंडल से रिलेटेड और कुछ तथ्य देखते हैं। चलिए अगला पॉइंट देखते हैं, तीसरा, अनुमंडलीय पदाधिकारी को मजिस्ट्रेट की शक्तियां प्राप्त होती है, इसे भी आप याद रखेंगे। चौथा, अनुमंडलीय अधिकारी पंचायत समिति के कार्य में भी भाग ले सकता है, ठीक है। पांचवा है, वर्तमान में बिहार में कितने अनुमंडल है, तो 101 अनुमंडल है। और छठा है कि पूर्वी चंपारण और पटना में छः छः अनुमंडल के साथ सबसे बड़े हैं, यानी पूर्वी चंपारण जिला और पटना जिला जो है वो छः छः अनुमंडल है वहाँ पे, और उसके अनुसार ये सबसे बड़ा है। तो ये था अनुमंडल से रिलेटेड जितने भी फैक्ट्स हैं, छोटे-छोटे फैक्ट्स, ये इंपॉर्टेंट है, खास करके ये जो नंबर है इसे आप याद रखेंगे। वर्तमान में बिहार में 101 अनुमंडल है, इसे आप याद रखेंगे, ठीक है। अब हम सब प्रखंड देखेंगे और उसके बाद इस वीडियो का अंत करेंगे। उसके बाद पॉलिटी का एक और वीडियो आएगा, उसके बाद हम सब बिहार के जो राज व्यवस्था है उसको पूरे समाप्त कर देंगे और मैं प्लेलिस्ट में सारा वीडियो ऐड कर दूंगा, एक सीरियल वाइज, उसे आप आसानी से देख पाएंगे, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं प्रखंड की ओर। अब आ, आ चुके हैं हम सब प्रखंड में, ठीक है। तो प्रखंड का मैंने तीन पॉइंट लिया है। कुछ ग्राम पंचायत को मिलाकर एक प्रखंड बनता है, ठीक है। इसका प्रखंड में एक प्रखंड विकास पदाधिकारी होता है, बीडीओ जिसे बोला जाता है, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर, ठीक है। और तीसरा पॉइंट है कि बिहार में प्रखंडों की संख्या 534 है, ठीक है। तो इतना आप याद रखेंगे। तो आज हम सब इस छोटे से वीडियो में देख लिए क्या क्या, सचिवालय, प्रमंडल, जिला, अनुमंडल और प्रखंड, ठीक है। तो इससे रिलेटेड इतने ही क्वेश्चन बनते हैं, इतने ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगर पूछे गए तो आप इसका जवाब आसानी से दे पाएंगे। तो मेरी वीडियो कैसी लग रही है आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बस एक सेकेंड लगता है, सब्सक्राइब कर दें।
और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक भी कर दें, ताकि और अच्छी अच्छी वीडियो मैं आप सबके लिए ले आऊँ। और 69 वाले जो bpsc देंगे उनके लिए मैं सारा जितना भी हो सकता है उतना मैं बना दूंगा वीडियो, ठीक है, उतना मैं करवा दूंगा और आप आसानी से देख लेंगे, ठीक है। सिक्सटी नाइन वाले को मैं एक अलग से वीडियो में बताऊंगा कि किस स्ट्रेटजी से आप पीटी निकाल सकते हैं, तो वो वाला वीडियो आएगा लगभग ये 68 वाला एग्जाम होने देते हैं उसके बाद, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.